आप सबने मेरी फर्मनेंट राइस वाटर की रेसिपी को बहुत पसंद किया था उससे काफी लोगों के हैर ग्रो भी हुए हैं सबने मुझको इंस्टाग्राम पे पिक्स भी शेयर किये थे आज मैं शेयर करूंगी फर्मनेंट राइस ओयल एक काफी अच्छा रेजल देता है हैर्स के लिए जिनको डेली अपने हैर वास करना पसंद नहीं है या फिर अपने हैर्स पर फर्मनेंट राइस वाटर यूज नहीं कर पाते हैं बहुत ज़्यादा बिजी है उनके लिए खा लिए और आपको चाहिए कौकोनट ओयल सो कैसे बनाऊंगी यह में आपको पूरा दिखाऊंगी वीडियो में जाने से पहले एक लाइक कर दीजी और अगर पहली बार में एचानल को देख रहे तो सब्स्राइब जरूर कर लेना तो लेट स्टार्ट इस मैजिकल राइस है और इसमें हमें एड करना है अपना favourite हेर ओयल में इसमें एड कर रही हूं सेश में हेर ओयल आप चाहे तो coconut or il mustn't abi आप कर सकते हैं फिर में इसमें एड कर रही हूं rice flour आपको घर का जो चावल होता है उसको और सबसे पेस्ट बना लेना है और इसमें एड कर देना है फिर आपको ऐसे खोल लेना है और आपको इसका ढखकन लगाके 7 देज के लिए नॉर्मल टेमपरेचर पर इसको छोड़ देना है तभी यह ओयल बनके रेडी हो जाएगा 7 दे के बाद आप इस ओयल को यूज कर सकते हैं यह बिल्कुल रेडी है यूज के लिए इसे आप एक बोल में निकाल लीजिए और यूज कीजिए आपको बीच बीच में ओयल को थुरा सा हिला देना है ताकि यह राइस के साथ मीक्स हो सकें तो अभी मैं आपको यूज करना दिखा रही हूँ आपको इस ओयल को अपने पूरे स्कैल्प में ऐसे लगा लेना है आप चाहे तो इंटाया हेर पे भी इसको यूज कर सकते हैं यह आपके डैमेज हेर को रिप्या भी करेगा और साथी साथ आपके नियू हेर्स ग्रो थीक होंगे, लॉंग होंगे, आपके हेर्स बहुत जादा बाउंसी बन जाएंगे, जब आपने हेर्स पे ब्रेट बनाएंगे तभी आपको पता चल जाएगा पहले में और अब में कितना फरक है, अब जो राइस बच जाएगा ओयल यूज करने के बाद आप उस राइस को as a skin scrubber यूज कर सकते हैं, जिनको blackheads, whiteheads और dead skin cells से problem होती है, वो अपने face पे इस scrubber का यूज कर सकते हैं, इस oil को आपको कम से कम week में दो दिन यूज करना है, अच्छे से अच्छा result पाने के लिए, और यूज करने के बाद आप अपना feedback मेरे साथ जरूर शेयर करना, सो मिलते ह in next video में, बबबबाए!